हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Technical Hindi Guruji. Friends, MCC का एक दूसरा ऑफिशियल नोटिफिकेशन आज रिलीज़ किया गया है। जी हाँ फ्रेंड्स, एक नोटिफिकेशन था जो कि मैं पहले ही आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। अभी दूसरा ऑफिशियल नोटिफिकेशन एमसीसी की वेबसाइट पर रिलीज़ किया गया है। जी हाँ फ्रेंड्स, एमसीसी ने छात्रों को सावधान होने के लिए बोला है, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर जो Fake Allotment letter है वो सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है। उसको लेकर एमसीसी ने एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी किया है और आपको जो Fake Allotment letter है उसका परफॉर्मा भी यहाँ पर दिया है। एमसीसी ने सभी छात्रों को, जितने भी NEET के एस्पिरेंट हो, चाहे ऑल इंडिया कोटा के सही चाहे स्टेट कोटा के सही, सभी छात्रों को जो है सावधान होने के लिए बोला है। तो वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा फ्रेंड्स, और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक करने के बाद Technical Hindi Guruji चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि आप सभी को पता है कि NEET की प्रत्येक अपडेट आपको Technical Hindi Guruji चैनल के माध्यम से दी जाती है। फ्रेंड्स, इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें, जिससे सभी छात्रों को पता चल सके इस Fake Allotment letter के बारे में। और आपसे कोई भी कहता है कि हम आपका एडमिशन एमबीबीएस में गवर्नमेंट कॉलेज के लिए कराएं, हम आपको ऑफिशियल Allotment letter दिलवाएंगे, तो ऐसे में आप सावधान रहें और इस वीडियो को सब दोस्तों में शेयर कर दें। जितने भी ये वीडियो को देख रहे हों छात्र, इस वीडियो को अपने सोशल मीडिया पर, चाहे फेसबुक, व्हाट्सअप, सभी जगह शेयर कर दें। शेयर का बटन आपको वीडियो के नीचे देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर जो एमसीसी ने जिस तरह से बोला है, क्योंकि एमसीसी ये चाहता है कि कोई भी छात्र किसी झांसे में ना फंसे और उनको Fake Allotment letter ना दिया जाए, जिससे उनका जो रुपये जाएगा Fake Allotment letter का, उससे उसको उन छात्रों को प्रॉब्लम हो सकती है। तो हम इस Official notice को देखते हैं पहले। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, मैंने ऑफिशियल नोटिफिकेशन ओपन कर लिया है। Government of India Director General of Health Service, अभी भी नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया है 7 दिसंबर 2020, ठीक है। और फ्रेंड्स यहाँ से देख सकते हैं Notice सब्जेक्ट में दिया है Fake Allotment letter रजिस्टर्ड। तो यहाँ से फ्रेंड्स देखिएगा इस Notice में क्या बताया गया है। आपका जो Fake Allotment letter है वो नीचे दिया गया है, लेकिन हम सबसे पहले इस Notice को देख लेते हैं। और यहाँ पर देखिए बोला गया है कि it has come to the notice of MCC and MOHFW that a fake allotment letter uh, properly issued by MCC as attached below is being circulated in social media। यहाँ पर बोला गया है कि एमसीसी uh, का एक Fake Allotment letter जो है सोशल मीडिया पर काफ़ी ज़्यादा जो है सर्कुलेट कर रहा है, काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रहा है सोशल मीडिया पर। In this regard it is mentioned that students are allotted seat on the basis of merit and choice fill, uh, filled by them through MCC software which can be downloaded only be successful candidates from MCC website। और एमसीसी यहाँ पर बता रहा है कि जो छात्र होते हैं जिनको सीट अलॉट की जाती है, उन छात्रों को मेरिट और चॉइस फिलिंग के आधार पर एमसीसी उनको जो है Allotment letter डाउनलोड करने का जो है कह सकते हैं आप अनुमति देता है, क्योंकि यहाँ पर जो छात्र सक्सेस होते हैं, ठीक है, जो छात्र मेरिट जिनकी सही होती है, चॉइस फिलिंग सही करते हैं, मेरिट के हिसाब से उनको सीट अलॉट की जाती है, तो वो ही छात्रों को जो है यहाँ पर जो अलॉटमेंट लेटर उनका होता है उन्हीं को डाउनलोड करने के लिए बोला जाता है। क्योंकि यहाँ पर जो आपको Fake Allotment Letter जो सोशल मीडिया पर सर्कुलेट सर्कुलेट हो रहा है, उस सोशल मीडिया के सर्कुलेट अलॉटमेंट लेटर को यहाँ पर बताया है। उसके बाद यहाँ पर बोला गया है कि also MCC does not allot seat nomination nomination basis. और यहाँ बोला गया है कि नॉमिनेशन बेसिस के आधार पर एमसीसी कभी सीट को अलॉट नहीं करता है, यानी कि आपने फॉर्म फिलअप कर दिया तो इसका मतलब ये नहीं कि, कि आपको सीट अलॉट हो जाए। ये जो है केवल आपका मेरिट और चॉइस फिलिंग के आधार पर आपको सीट अलॉटमेंट एमसीसी करता है और उसके बाद ही छात्रों को सीट अलॉट होने के बाद ही छात्रों को अलॉटमेंट लेटर दिया जाता है। It is further reiterated that no such letter has been issued by MCC. Students candidates are advised not to take uh, conscience of such fake letter and also not to forward or share fake information to any other groups. और यहाँ पर बोला गया है कि जितनी भी एमसीसी जो है छात्रों के लेटर जो है इशू करता है, ठीक है, और जो फेक लेटर होते हैं उनको जो है फेक इन्फॉर्मेशन छात्रों को किसी ग्रुप द्वारा दी जाती है, तो उन पर छात्र बिलीव ना करें। Necessary action will be taken against any person indulging in such malicious activities. Candidates are also advised to lodge a complaint in cyber crime cell or an FIR in case they receive such letter and bring the matter to notice for concerned authorities. और यहाँ पर बोला गया है एमसीसी द्वारा कि ऐसा कोई व्यक्ति अगर आपको कोई गिरोह या कोई ग्रुप आपको कोई एडवाइस देती है कि हम आपको अलॉटमेंट लेटर देते हैं, आपको जो है कोई एमबीबीएस गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन मिलेगा, तो ऐसे में आप जो है अपनी किसी भी साइबर क्राइम सेल पर जाकर एफआईआर जो है लॉन्च कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको एफआईआर दर्ज करने के लिए बोला जा रहा है कि ऐसे में अगर आपसे कोई ऐसी हरकत करता है, फेक अलॉटमेंट देता है, रुपए लेने की कोशिश करता है, तो आप जाकर पुलिस स्टेशन पर जाकर जो है साइबर क्राइम सेल को जाकर आप एफआईआर दर्ज करा सकते हैं उस व्यक्ति के नाम, ठीक है। तो ध्यान रहे फ्रेंड्स, आप ऐसे झांसे में ना फंसें। नोटिस पोस्टेड ऑन 7 दिसंबर 2020। यहाँ पर देखिएगा जो Fake Allotment Letter है वो कुछ इस तरह का आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। Applicant nomination from the central government nominate quota.
आपको यहाँ पर इस तरह का देखने को मिलेगा। आपका एक यहाँ पर फोटो चस्पा होगा, साथ ही साइन हो रहे होंगे और आपकी यहाँ पर एक मोहर लगी होगी। उसके बाद यहाँ पर ये सिक्योरिटी के लिए इन्होंने दबा दिया है, बताया नहीं है कुछ भी, सब यहाँ पर हटा दिया है। आपका नेम वगैरह दिया होगा, फादर्स नेम दिया होगा, सभी कुछ नेशनलिटी वगैरह यहाँ पर सभी कुछ दी रखी होगी। परमानेंट कैपिटल एड्रेस में आपका एड्रेस लिखा होगा। उसके बाद आपको टेंथ ट्वेल्थ सभी यहाँ पर जितनी भी आपकी परसेंटेज सब्जेक्ट में कितने मार्क्स हैं वो सभी हम मेंशन हो रखी होगी, ठीक है। तो इस तरह का आपको Fake Allotment Letter देखने को मिलेगा। इसको Telegram पर मैं अपलोड कर दूंगा, वहाँ से इसको डाउनलोड करना। Telegram की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ इंस्ट्रक्शन देखने को मिलेंगे और इंस्ट्रक्शन देखने के बाद यहाँ देखने को मिलेगा कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपके सबमिट हुए हैं, कौन-कौन से नहीं हुए हैं, ठीक है। तो इस तरह का आपको, आपको अलॉटमेंट लेटर देखने को मिलेगा, जो कि फर्जी अलॉटमेंट लेटर है, क्योंकि Mcc allotment letter कुछ इस तरह का नहीं जारी करता है, उसका अलॉटमेंट लेटर बिल्कुल अलग होता है, ठीक है। तो ऐसे में आप इस झांसे में ना आए। तो ये अपडेट थे फ्रेंड्स जो कि एमसीसी द्वारा रिलीज़ की गए थे। इससे रिलेटेड कोई भी दिक्कत परेशानी हो फ्रेंड्स तो कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अगले अपडेट के साथ। कोई भी दिक्कत परेशानी हो तो कमेंट में जरूर पूछें।